यही अहंकार है ना, लीडरशिप लीडरशिप नेता बनने का अहंकार है। अभी इस समय नेता बनने का अहंकार छोड़ना पड़ेगा और आपको जो आपने, हम इस पे काम कर रहे हैं। अभी मैं महाराष्ट्र ही जा रहा हूँ, इसीलिए हमने आदिवासियों के बड़े संगठन है वहाँ पर, अनुसूचित जाति जनजाति अधिकार मोर्चा है, आदिवासी एकता परिषद है, दूसरे हैं, उनसे हमारी तीन दिन मीटिंग होनी है। और दिल्ली में हमने मई जून में एस सी एस टी का एक बड़ा मूव, एक यहाँ सम्मेलन करना है। सारे संगठनों को हम बुला रहे हैं, हम बहन जी को भी बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, हम ए एस पी के रावण साहब को भी बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, हम बामन मेसराम जी को भी बुलाने की कोशिश कर रहे हैं।
नमस्कार साथियों, मैं ब्रजमोहन, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इस वक्त हूँ मैं जंतर मंतर दिल्ली में। यहाँ पर तमाम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो देश में माहौल है, महंगाई है, बेरोजगारी है, तो इन्हीं सभी मुद्दों पर बात करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं अशोक ज्ञानी जी, जो मजदूर और कर्मचारियों के लिए संघर्ष कर रहे हैं लगातार। आइए जानते हैं क्या उनका संदेश है।
देखिए, आज दो दिवसीय हड़ताल का कॉल था। बारह बड़ी ट्रेड यूनियन फेडरेशन है देश की, जिसमें C two, AITUC, H M S, INTUC और बहुत सारी बैंकिंग वगैरह की सब। तो आज एक बहुत बड़ा दो दिन से मूव था और आज उसका समापन हुआ है। आज तमाम पूरे देश में अलग अलग जगहों पर मजदूर अपने अपने हिसाब से लड़ रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, अपनी फैक्ट्री कारखानों में हड़ताल कर रहे हैं। और दिल्ली में भी ऐसा हुआ है। और आज यहाँ पर भारी संख्या में मजदूर दिल्ली के जमा हुए थे जंतर मंतर पे। और आज ये संदेश दे रहे हैं कि भाई आप निजीकरण को बंद कर दो, भारत सरकार को हम कह रहे हैं, मांग कर रहे हैं, आप ये ठेकेदारी ख़त्म कर दो। और हम ये कह रहे हैं कि जो आपने उनतीस लेबर कानून ख़त्म करके, आपने मजदूरों के जो उनतीस कानून थे उनको ख़त्म करके चार लेबर कोड में परिवर्तन कर दिए हैं, उन चावल चार लेबर कोड को वापस लो और उनतीस लेबर कानूनों को वापस रीइंस्टेट करो, उनको वापस लागू करो। तो ये हमारी मांगें थी, महंगाई को कम करो, ये तमाम मांगों को लेकर के हम ये आज जंतर मंतर पे मजदूर सारे जमा हुए। देखिए, इसकी पीछे की वजह तो ईवीएम है, सबसे बड़ी बात है। दूसरी बात ये बेईमानी भी कर रहे हैं, चीटिंग भी कर रहे हैं। तीसरी बात ये कि इनके पास एक बहुत बड़ा हथियार है धर्म का। ये जब भी ऐसा चुनाव का वो आता है तो ये हिंदू कार्ड, अपना धर्म का कार्ड खेल देते हैं, ठीक है ना। तो उस कार्ड में अब देखो, धर्म एक इतनी मजबूत एक इस तरह की चीज़ है कि आदमी भूखा रह सकता है, मगर जब धर्म की बात आती है तो एकदम से धर्म के साथ खड़ा हो जाता है। तो यही मैं मैं खुद यूपी चुनाव में था, हमारा भी कैंडिडेट हस्तिनापुर से लड़ रहा था, मैं उनके प्रचार में था। तो वहाँ मैंने बड़े बड़े ऐसे एस सी एस टी के लोगों को, ओ बी सी के लोगों को देखा जो तकलीफ़ में है, सब कुछ है, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी, हम आ, वोट तो योगी जी को ही देंगे, हैं, बाबा जी को ही लाना है, हिंदू को लाना है, हाँ, इस तरह की बातें। तो उन्होंने उस, उनके पास हथकंडे बहुत होते हैं सत्ता के पास ना, एक तो धन संसाधन और दूसरी बात इस सरकार के पास तो धर्म का, जाति का ये बहुत बड़ा कार्ड है कि इसको खेल लेते हैं। तो इसलिए, और दूसरी बात ये देखो, ये समझने की बात है, कल भी मैंने कहा इन चारों राज्यों में जहाँ जहाँ पर भी ये जीते हैं, जिन उसमें इनकी भले ही जीत हुई है, सरकार बनी है, मगर इनका जो पॉपुलर वोट है वो कम हुआ है।
और इनके तीन जगहों पे तो इनके मुख्यमंत्री हारे हैं, ठीक है ना।
सर
तो ये और उत्तर प्रदेश में भी साठ से सत्तर सीटें कम हुई हैं, वोट परसेंट कम हुआ है। ऐसा नहीं है कि बेईमानी करके भी आसानी से जीत नहीं पाए, वो जीते भी हैं तो बड़ी कठिनाई के साथ जीते हैं। और इस ये इनको पता है इस बात का, इसीलिए ये देश में एक सांप्रदायिक तनाव एक पिक्चर के माध्यम से उसको खड़ा करना चाह रहे हैं।
जो ये फ़िल्म की अभी अब ज़िक्र कर रहे हैं जो द कश्मीर फाइल्स, क्या कश्मीर फाइल्स के ज़रिए 2024 का लोकसभा चुनाव जीतने की तैयारी हो रही है?
जीतने की नहीं, उसको ख़त्म करने की है, परमानेंट अपने रहने की है कि उसको इमरजेंसी लगा के सांप्रदायिक सौदा सौहार्द बिगाड़ करके इस देश के आपस में लड़वा के लोगों को, और एक परमानेंट इमरजेंसी का इसमें इसमें वो साजिश है कि 2024 के बाद चुनाव ही ना हो इस देश में, वो एक साजिश है।
सर क्या मतलब आपने कहा कि बीजेपी तमाम हथकंडे अपना रही है, इसका सॉल्यूशन क्या है विपक्ष के पास? मतलब सत्ता पक्ष को कोसने से तो मतलब सत्ता नहीं मिलने वाली है, तो कोई ठोस सॉल्यूशन है?
सोल्यूशन ये है कि जनता को अवेयर करना पड़ेगा, जनता के बीच में जाना पड़ेगा, क्योंकि जनशक्ति से बड़ी दुनिया के अंदर कोई ताकत नहीं होती और ख़ास तौर पे लोकतंत्र डेमोक्रेसी में तो जनता ही सबसे बड़ी शक्ति होती है। तो जो विपक्ष विपक्ष में कांग्रेस है जो सत्तर साल साठ साल से जिसने एक छत्र राज किया, विपक्ष में दूसरी वो पार्टियां जो अपने अपने राज्यों में काम किया, मगर वो उन्होंने जो काम किया उसी पुराने परंपरागत ढर्रे पे काम किया। अब कांग्रेस को आगे आकर के विपक्ष की भूमिका में आके इस देश के नौजवानों को, इस देश के लोगों को बताना पड़ेगा कि अब आप परंपरागत राजनीति नहीं करोगे। अब आपने जो दो हज़ार बानवे में जो निजीकरण की नीतियाँ, ठेकेदारी की जो नीतियाँ और नई अर्थ आर्थिक नीतियाँ लाए थे, उनको बदलना पड़ेगा। आप बोलेंगे हम अपने देश के नौजवानों के रोजगार के लिए हम पॉलिसी लाएंगे, हम हम जाति की राजनीति नहीं करेंगे, धर्म की राजनीति नहीं करेंगे, अब हम इसको एक नया आधुनिक भारत बनाएंगे, भारत के संविधान के हिसाब से उसको आगे बढ़ाएंगे।
सर मेरे विपक्ष का तात्पर्य ये नहीं था कांग्रेस, मैं देख रहा हूँ कि कांग्रेस विभिन्न प्रदेशों में क्या हालत है, बद से बदतर है। उत्तर प्रदेश की बात कर लीजिए, अगर जैसे मान के चलो कांग्रेस की जो हालत है अन्य प्रदेशों में, अगर अन्य किसी लोकल पार्टी की ऐसी हालत हो जाती है तो तमाम मीडिया कहती है कि ये तो ख़त्म है, ख़त्म है, लेकिन इसके अलावा कांग्रेस पर सवाल नहीं करती, कहीं ना कहीं चोर चोर मौसेरी भाई हैं। मेरे कहने का तात्पर्य ये था जो समा तमाम जो पार्टियां, जो बहुसंख्यक समाज है, बहुजन समाज है, मूलनिवासी समाज के जो नेता हैं, वो क्यों नहीं एक मंच पर आ रहे हैं?
नहीं देखिए, जो अभी जिस जिस ओर आप इशारा कर रहे हैं, जो कि उत्तर प्रदेश में ख़ास तौर पे पूरे पांच राज्यों में BSP के जो साथ अभी जो स्थिति हुई, और जहाँ यूपी में जो कि एक शक्ति बन के एक सरकार में आनी चाहिए थी, वहाँ एक एक सीट पे सिमट गए।
नहीं सर, बात मेरी केवल BSP की नहीं है, मैं BSP को कुछ नहीं मानता, अगर सड़कों पर BSP के नेता और उनकी मुखिया नहीं निकलती हैं, लेकिन उसके बाद भी तमाम ऐसे नाम हैं, वामन मेश्राम हो, CHANDRA SEKHar RAWAN हो, और दिल्ली में भी कई नेता हैं, अन्य प्रदेशों में ये सभी एक मंच पर क्यों नहीं आ रहे हैं?
मैं उस पर आ रहा हूँ, जो जो जी जी
कहाँ कहीं इनके मन में कोई बेमानी है कि ये आगे ना बढ़ जाए और हम पीछे ना रह जाएं?
देखिए, यही अहंकार है ना, लीडरशिप, लीडरशिप लीड, नेता बनने का अहंकार है। अभी इस समय नेता बनने का अहंकार छोड़ना पड़ेगा। और आपको जो आपने, हम इस पे काम कर रहे हैं, अभी मैं महाराष्ट्र ही जा रहा हूँ, इसीलिए हमने आदिवासियों के बड़े संगठन है वहाँ पर, अनुसूचित जाति जनजाति अधिकार मोर्चा है, आदिवासी एकता परिषद है, दूसरे हैं, उनसे हमारी तीन दिन मीटिंग होनी है। और दिल्ली में हमने मई जून में एस सी एस टी का एक बड़ा मूव, एक यहाँ सम्मेलन करना है। सारे संगठनों को हम बुला रहे हैं, हम बहन जी को भी बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, हम ए एस पी के रावण साहब को भी बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, हम बामन मेसराम जी को भी बुलाने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया अब आकर के एक डेमोक्रेटिक तरीके से एक अपने अपने कमेटी बना लो, टीम बना लो, क्योंकि बाबा साहब जिस तरह कह गए थे, देखो अगर एक नेता होगा तो इसी तरह घेर लेंगे जैसे बहन जी को घेर लिया, और इसी तरह घेर लेंगे जैसे अभी अभी जो बामन मेसराम है वो भाई आप अपने अपने इलाकों में लगे हो, आप जब वोट आप आते हो चुनाव में आपको वोट नहीं मिलता है। Chandrashekhar Ravan की क्या हालत हुई है, अभी उसके एएसपी को कहाँ वोट मिला है, खुद को भी पाँच छः हज़ार के सात हज़ार कुछ वोट मिला है, लेकिन इतना बड़ा चेहरा होके मीडिया दिन रात दिखा के, देखो आपको आना पड़ेगा अहंकार छोड़ करके लोकतांत्रिक तरीके से। जो बाबा साहब ने इनहेलेशन ऑफ कास्ट, देखो आपको कुछ नहीं करना, बाबा साहब ने जो इनहेलेशन ऑफ कास्ट जो किताब लिखी है उसमें एस सी एस टी को एकत्र होने का उन्होंने रास्ता दिया, उस पर आपको चलना पड़ेगा और अब एक होना पड़ेगा। अब मजबूरी हो गई, नहीं तो बामन मेसराम जी को भी एक ना एक दिन जेल में भेज देंगे और चारों तरफ भेज देंगे इनको सारों को पकड़।
सर कैसे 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 होंगे एक? बीजेपी बीजेपी के पास तमाम संगठन है, तमाम विंग है, तमाम IT cell हैं, और हम जो बहुजन समाज के नेता हैं, वो एक ही रोना रोते हैं कि हम क्या करें, बीजेपी षड्यंत्र रच रही है। ठीक है, आप जब एक कदम आगे चलते हैं, बीजेपी दस कदम आगे चलती है। क्या मतलब ए, मतलब अपना प्लान है ज़मीनी स्तर पर कैसे, मतलब इसे IT cell नहीं अपने पास, यूथ विंग नहीं है, महिला विंग नहीं है, ये सब क्यों नहीं है?
देखिए जी, अब मैं तो आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। ये जो नेता हमारे टाई कोट पहन के दफ्तरों में बैठ गए हैं और रोना रो रहे हैं और अपने आप को बाबा साहब से और कांशीराम से बड़ा समझने लग गए हैं, इनको ये समझना चाहिए जिस समय बाबा साहब लड़ रहे थे उस समय कौन से कितने सारे उनके पास संसाधन थे, पैसे थे, और उस समय मीडिया भी कितना था या सोशल मीडिया था कि नहीं था। और बॉम्बे से जब आते थे ना ट्रेन में तो आठ आठ दिन लगते थे दिल्ली आने के, पता आपको, सिंगल ट्रेन थी, सिंगल उसका पटरी थी। और जब कांशीराम जी ने मूवमेंट शुरू किया था, ये बहुजन मूवमेंट, तब कांशीराम जी एक क्लास अधिकारी थे, उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ करके इस मूवमेंट को शुरू किया, ये पता है आपको। और घर घर गए, एक एक आदमी से मिले, man to man, door to door, नंगे पैर, भूखे, एक टूटी साइकिल किसी ने बाद में, उस समय बड़ी बात थी, दान कर दी, वो एक टूटी हुई साइकिल पे चले जा रहे हैं, पंचर हो गया, पैदल घूम रहे हैं, ना टेलीफोन, पता नहीं है अगले गाँव में जिससे मिलने जा रहे हैं वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन उस आदमी ने इतना बड़ा मूवमेंट देश में बहुजन मूवमेंट खड़ा कर दिया। और आज तुम्हारे पास सब कुछ है, सोशल मीडिया है, सब कुछ है आपके पास, टेलीफोन है, आप आप व्हाट्सएप पे वीडियो कॉलिंग करो तो सीधे आज व्हाट्सएप पे दस आदमी की मीटिंग तो आप आज कर सकते हो, बिल्कुल ऑनलाइन, कहीं आने जाने की जरूरत नहीं है।
सर एक
लेकिन देखो जो रोना रो रहे हैं वो रोना ठीक नहीं है, वो रोना कहीं ना कहीं बाबा साहब और कांशीराम जी के विचार के विरुद्ध है।
एक और समस्या हम सामने देखते हैं अपने नेता में, जो लोग समझे, जो मिशन मूवमेंट को जानते हैं, उन्हीं चार लोगों को बैठालते हैं, उनको ज्ञान देते हैं, नए लोगों को नहीं जोड़ते हैं। तो इससे कैसे मतलब समझ
नहीं, वो तो उनकी, देखो उनकी कमी है ना, ये तो अब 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 कांशीराम जी को क्या जरूरत थी गांव-गांव जाए, एक आदमी मिल गया ना सड़क पे गांव के बाहर, उसी को समझा रहे हैं नए आदमी को। और, और कैडर कैंप, जब देखो जब से कैडर बेस कैंप आपके लगने ख़त्म हो गए तो BSP ख़त्म होती चली गई। जब तक कैडर नहीं तैयार करोगे, लगातार कैडर, नए नए कैडर बनाने हैं, अपने विचार को आपने आगे बढ़ाना, आधुनिक करना है, और जो आधुनिक आपके पास उपकरण है सोशल मीडिया खासतौर पर, उसका इस्तेमाल करना है। जब आप जनता में जाना बंद कर दोगे, जब आप कैडर तैयार करना बंद कर दोगे, अपने डे टू डे के कामों से आप अपना पल्ला झाड़ के और रोना लगोगे कि भैया ये बी आर एस एस तो ये कर रहा है, बीजेपी तो ये कर रहा है, वो क्या पैदा होते इतने मालदार हो गए? BSP जो, जो आरएसएस है 1925 से लड़ रही है, जब अब आकर के सत्ता में पहुंची है 1925 से, आपको पता है 1925 से लड़के उनके लोगों ने कितनी कुर्बानियाँ की हैं। गांव-गांव जाके एक एक अपने लोगों को कहा है एक आदमी चाहिए हमें नेता, गांव-गांव जा करके कैडर तैयार करे, गांव-गांव जाके अपना विचार का प्रचार कर रहे हैं। आप क्यों नहीं कर रहे भाई? आपको किसने रोका है, क्यों नहीं कर रहे हो आप?
क्या लगता है
नहीं देखिए, जनता तो समझदार हुई, मगर नहीं नहीं जागरूक तो खूब हो रही है, लेकिन क्या है कि उनके पास जो हथकंडे हैं ना, वो फिर उनको कि भाई जो कोई जो भी आंदोलन करे, चाहे मजदूर हो, किसान हो, चाहे महिला हो, चाहे कोई अपने उत्पीड़न के खिलाफ करें, तो उनके पास एक है कि अपना उनका व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी, वो कह देते हैं आतंकवादी हैं, खालिस्तानी है, ये फलाने हैं, ये देशद्रोही है, ये वो हैं।
कह रहे कि जागरूक नहीं हो रही जनता?
और जो, जो इनका गोदी मीडिया है, वो गोदी मीडिया जो मेन स्ट्रीम मीडिया जिसको कहते हैं, वो उनको वही परोस रहा है, उनको वही दिखा रहा है कि अरे ये तो आतंकवादी है, इनको तो वहाँ से पैसे आ रहे हैं, इनको तो वहाँ से मदद आ रही है, वो तो ये हो गया और वो हो गया। तो हमारा जो आदमी दिन भर मेहनत कर रहा है बारह घंटे, और जब वो शाम को आकर के रोटी खा के दो मिनट वो टीवी देखता है, उस टीवी में उनके खिलाफ ही बात चल रही है। और हमारे लोग जो हैं टाई कोट पहन करके बाबा साहब बन के बैठ गए हैं, काशीराम बन के टाई कोट पहन करके ऑफिस में बैठ गए हैं, वो कह रहे हैं जनता हमारे पास आए, वो जनता के पास नहीं जा रहे, वो कह रहे हैं जनता हमारे पास आए। इसलिए हमारा मूवमेंट खत्म हो गया, उनका, उनका विचार चल रहा है, उस विचार की काट हम करने में असमर्थ हैं, नाकाम हैं। नहीं देखिए, सवाल इस बात का नहीं है। देखो चुनाव लड़के जीतना अलग बात होता है, आप हर चीज़ को चुनाव से मत जुड़ो कि वो जीत गए तो जनता उनके पक्ष में ही है। आप वोट देखो ना, अभी अगर दो करोड़ वोट था वहाँ पर, तो दो करोड़ में से एक करोड़, एक करोड़ दस लाख इनको मिला, बाकी नब्बे लाख तो इनके विरुद्ध गया है ना, तो आप उसको क्यों नहीं काउंट कर रहे हो? डेमोक्रेसी में जो दूसरी विपक्षी पार्टियों को क्या वोट नहीं मिला, उनको भी मिला है। और दूसरी बात यह कि जीतना हारना अलग की बात है, जो सत्ता अहंकारी हो जाती है वो सत्ता में आकर के, या जो जनहित के काम छोड़ देती है, संविधान से अलग हो जाती है, तो उसको संविधान पे लाना, जनहित के काम पे लाना और मजदूर और जन विरोधी नीतियों से रोकना, ये जनता का काम है, उन संगठनों का काम है। जिस तरह आज मजदूर भारी संख्या में आए थे, किसानों ने वहाँ पर उनको हराया ना, उनको भले ही वो चुनाव में जीत जाएं, मगर इसी अहंकारी सरकार को उन किसानों ने तीनों वो बिल वापस लेने पे जिसकी मांग को लेके बैठे थे, चाहे एक साल लगी, चाहे सात सौ से ज़्यादा कुर्बानियाँ दी, मगर झुकाया ना सरकार को, वापस लेने पड़े ना बिल। तो वो जनता की ताकत थी, आंदोलन की ताकत थी, इस संविधान की ताकत थी जो आपको ताकत देता है। धरना प्रदर्शन, अपने आप को प्रेजेंट करने का, अपनी आवाज़ को उठाने का, तो वो लोकतंत्र की जीत थी।
एक आखिरी
देखिए, ऐसा जो जो भी पार्टी पक्ष है वो अपने नेता की तारीफ करेगा, उसमें कोई बुरी बात नहीं है। उनके लोग कर रहे हैं, जो विपक्षी हैं वो नहीं कर रहे हैं, आप ज़बरदस्ती तो नहीं करवाओगे ना, लेकिन उनके जो लोग हैं वो तो करेंगे अपने नेता की, तो उसमें बुरा मानने की कोई बात नहीं है। क्योंकि जब सोनिया गांधी जी सोनिया गांधी जी के नारे लगते थे, जब दूसरे लोग थे उनके भी लगते थे। जो सत्ता में रहेगा, पावर में रहेगा, उसके नारे लगेंगे। जब बहन जी पावर में थी उत्तर प्रदेश में तो बहन जी के नारे लगते थे। देखो, जो सत्ता में रहेगा उसके नारे लगेंगे, उससे विचलित होने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की नहीं है, क्योंकि उनके पास बड़ा जनसमूह है। आज उनके पास पावर है देश में और देश के बहुत सारे राज्यों में उनकी सरकार है, तो इसलिए उनको देखिए, हम तो ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं, वो अपने अपने हर पार्टी दावा कर रही है।
सर अब दिल्ली दिल्ली के अंदर
हम भी कह रहे हैं अब की बार दिल्ली एमसीडी में वाल्मीकि सरकार, हम भी ये कह रहे हैं। तो भैया सब अपने अपने दावे कर रहे हैं, हम भी अपने दावे कर रहे हैं। तो दावे करना अलग है, लेकिन जनता के बीच में जा करके जनता देखो जिसको चुनेगी, आप अपनी बात कह सकते हैं। मैं एक संगठन करता हूं और संगठन के नाते मैं अपनी बात कहना मेरे जनता के बीच में मेरा फ़र्ज है कि जो मुझे दिखाई दे रहा है मैं उसको कह रहा हूं, लेकिन जनता कित, कितनी बात मेरी मानती है, कितना मैं उसको संतुष्ट कर पाता हूं अपनी बात से, वो जनता के ऊपर छोड़ना है। जनता तय करेगी कि जनता किसको चुनेगी, ये जनता के ऊपर बात।
किस किसान
नहीं, किसान मजदूरों की तो लड़ाई बहुत लंबी चलने वाली है और ये ये एक, एक भारी षड्यंत्र है और इस देश को भी किसान मजदूरी बचाएगा, ये भी आप समझ लो। ये लड़ाई इतनी उनके लिए भी, ये सत्ताधारियों को भी पता है कि जो टक्कर है ना उन लोगों से है जो इस देश की सड़क बनाने से लेके हवाई जहाज तक बनाते हैं, उन शक्तिशाली लोगों से है ताकतवर, भले ही पैसा ना हो उनके पास, भले ही उनके पास वो सत्ता में ना हो, लेकिन वो मजदूर मेहनत का जो इस धरती में हाथ मार दे तो अभी पानी निकाल दे, वो इस देश को पालता है, तो वो उस, उससे लड़ेंगे।
लड़ लेंगे सर आरएसएस से लड़ लेंगे आप।
आरएसएस इस दुनिया की बड़ी बड़ी सत्ता उखाड़ फेंकी इस दुनिया के मजदूर वर्ग ने। आप कह रहे हो आरएसएस, जो भी उस मजदूर वर्ग के खिलाफ लड़ेगा उसको जमी दोष होना पड़ेगा, उसको हारना पड़ेगा, ये, ये गारंटी है।
तो साथियों, ये थे अशोक ज्ञानी जी। उन्होंने जो देश भर में जो माहौल चल रहा है उस पर अपनी प्रमुखता से बात रखी और बड़ा संदेश उन्होंने दिया है कि मई महीने में पूरे देश भर के जो बहुजन नेता हैं, चाहे उसमें PRAKASH AMBEDKAR हों, CHANDRASEKHAR आज़ाद हों और बहन कुमारी MAYAWATI हों या तमाम छोटे बड़े नेता जो बहुजन समाज का नेतृत्व करते हैं, उनको दिल्ली में एक करने की कोशिश की जा रही है। अब ये आने वाला वक्त बताएगा कि ये नेता एक मंच पर आते हैं या नहीं। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अभी के लिए सिर्फ इतना ही, नमस्कार।